किसी ने प्रश्न किया कि सूर्य भगवान को दिया गया जल, सूर्य तक कैसे पहुँचता है? एक पंडित जी प्रति दिन सूर्य को जल चड़ाते थे, कुछ कॉन्वेंट वाले लड़के उनका मजाग बनाते थे. क्या पंडित जी, इतनी दूर सूर्य आप जो जल चड़ाते हैं वह जमीन पर गिर जाता है, वह सूरज तक तो पहुँचता नहीं फिर आपके जल चड़ाने से क्या फाइदा? ऐसे ही जब उन्हें कहते कहते कई दिन हो गए, तो एक दिन पंडित जी उन्हें मा बहन की गालियां देने लगे इल, उस दिन पंडित जी ने उनको जी भर के गालियां दी. इस बात की शिकायत उन लड़कों ने अपने घर जाकर की उनके घर वालों ने कहा पंडित जी बहुत सरल स्वभाव के और धार्मिक आचरण वाले हैं वह ऐसी गालियां कैसे दे सकते हैं किन्तु उन लड़कों ने विश्वास दिलाया कि हम लोग जूट नहीं बोल रहे हैं फिर उनके घर वाले लाठी डंडा लेकर पंडित जी के पास गए उनसे पूछा पंडित जी आपने लड़कों को गंदी गंदी गालियां दी हैं पंडित जी ने कहा हाँ दी हैं वह लोग बोले आप कर्मकांडी और धार्मिक व्यक्ति हैं हम आपका सम्मान करते हैं आपसे इस प्रकार की उम्मीद बिलकुल भी नहीं थी पंडित जी ने कहा मैं सूर्यदेव को जल चड़ाता था यह लोग प्रति दिन मेरा मजाग बना कर कहते आपके द्वारा चड़ाया जल तो यही गिर जाता है सूर्यदेव तक नहीं पहुँचता है इस बात का उत्तर मैंने इन्हें दिया है घरवाले बोले गालियां देकर कौन सा उत्तर दिया जाता है पंडित जी ने कहा मैंने सिर्फ इनकी माबेहन की गालियां दी है मैं इनकी माबेहन के पास नहीं गया और ना ही मैंने उनकी माबेहन को देखा है सिर्फ माबेहन की गालियां दी है गालियों का प्रभाव इतना हो सकता है कि इन लोगों ने शिकायत की और आप लोग लाठी डंडा लेकर के मुझे मारने के लिए आ गए और कुछ अपनी बाहे समेटने लगे अब शब्दों का इतना बड़ा प्रभाव है तो जो मैं प्रेम से सूर्य देव को मंत्र पढ़कर जल अर्पित कर रहा हूँ क्या वह उन तक नहीं पहुँच रहा होगा जब अप शब्दों का प्रभाव इतना अधिक हो सकता है तो क्या प्रेम के साथ मंत्र उच्चारण और भगवान को अर्पित प्रसाद और जल भगवान तक नहीं पहुँच रहा होगा पंडित जी की यह बात सुनकर वह सब लोग उन्हें प्रणाम कर वापस चले गए यदि आपसे भी कोई इस तरीके से प्रश्न पूछे पित्र भोज पर कटाक्ष करें तो आप भी उसे जी भर के गालिया दें और बात में समझा कर इसी तरह से पटाक्षिप कर दें